तो यहाँ पे प्रॉफिट कैलकुलेशन हमें इसी तरह thirty percent estimation F B A fees लगा के करनी पड़ती है। उस थर्टी परसेंट के साथ आप ऐड करते हैं, थर्टी परसेंट के साथ ना चार और टैक्स ऐड होते हैं हमारे। एक होते हैं हमारी एफ बी ए फीस, एक होते हैं हमारी शिपमेंट फीस, एक होते हैं हमारी वैट फीस, ठीक है, और एक होते हैं हमारी ये एफ बी ए फीस। तो टोटल चार तरह के टैक्स हम यहाँ पे ऐड करते हैं। लैंडिंग कॉस्ट, लैंडिंग कॉस्ट में कह लें कि आप दो तरह के टैक्स होते हैं, एक हमारे मैन्युफैक्चरिंग फीस और शिपिंग फीस, दो ये हो गए। तीसरी हमारी वैट होगी, फाइव परसेंट वैट होगी, और चौथी हमारी thirty percent F B A fees होगी, जिसके अंदर रेफरल फीस भी आ रही है और फुलफिलमेंट फीस भी आ रही है, ठीक है। तो इस तरह हम अपनी प्रोडक्ट का प्रॉफिट मार्जिन कैलकुलेट करते हैं इन मार्केट्स में, ऑस्ट्रेलिया में भी, ऑस्ट्रेलिया में भी, और ये यहाँ पे क्या नाम है यूएई और के एस ए में भी। इसका एक और तरीका भी है, इसका एक और तरीका भी है, इसका और तरीका वैसे वो कह लें कि आप आ, क्या चोर रास्ता एक कह लें आप, चोर रास्ता ये है कि आप इसकी लिस्टिंग क्रिएट करके अमेज़न के अपने सेलर सेंटर में ना अपनी इसकी लिस्टिंग क्रिएट करें, ठीक है, रफ एस्टिमेशन के साथ, अपनी रफ एस्टिमेशन के साथ।
सर
और जब आप उसकी एक डमी लिस्टिंग क्रिएट करें ना, तो डमी लिस्टिंग जब क्रिएट हो जाती है ना, तो होता यह है कि आपने जो उसकी प्राइस रखी होती है ना, उसके साथ अमेज़न ने आपको एक्चुअल एफ बी ए फीसिस वगैरह दी होती हैं। होता यह है कि जहाँ पे आपकी लिस्टिंग होती है ना, वहाँ पे अमेज़न ने आपको अपनी फीसिस वगैरह का बताया होता है कि ये मेरी रेफरल फीस होगी, ये मेरी फुलफिलमेंट फीस होगी, ये मेरी स्टोरेज फीस होगी, अगर आप इस प्राइस पे सेल करेंगे तो या तो आप स्टार्ट से ही उसकी पहले ही पहले दिन से ही जब आपको प्रोडक्ट का पता लगे, प्रोडक्ट अच्छी लगे, सेल हो प्रोडक्ट की, आपको लग रहा हो कि ये प्रोडक्ट चलने वाली प्रोडक्ट है, तो साथ ही उसकी डमी लिस्टिंग क्रिएट कर लें, उसकी कोई उसको एफ बी एम में उस एफ बी ए की चेक कर लें, एफ बी ए की डमी लिस्टिंग क्रिएट करें उसकी, ठीक है। उसकी डमी लिस्टिंग क्रिएट करने के बाद आप क्या करें, उसकी उसकी प्राइस रख दें, प्राइस भी एंटर कर दें, कोई कोई भी अपनी रफ एस्टिमेशन करके ना थर्टी परसेंट के लिहाज से क्या नाम है F B A fees, five percent के लिहाज से वैट, अपनी actual manufacturing fees, actual shipping fees डाल के ना रफ एस्टिमेशन के साथ अपनी वहाँ पे प्राइस ऐड कर दें, तो वो आपको बता देगा कि इतनी प्राइस पे अगर आपने सेल करना है ना, तो इसका मतलब है कि आपको इतनी एफ बी ए फीसेस बढ़ेंगी। तो फिर आप उससे एक्चुअल कैलकुलेशन करेंगे, एक्चुअल कैलकुलेशन इस तरह करेंगे, फिर वहाँ पे आपको एफ बी ए फीसेस और रेफरल फीस और स्टोरेज फीस नजर आ रही होगी। फिर उन तीनों का यूज करते हुए आप अपनी प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग फीस, शिपिंग फीस और वैट का यूज करेंगे, उसके ऊपर अपना twenty twenty percent twenty five percent profit margin रखेंगे और देखेंगे क्या वो प्राइस रीजनेबल है, क्या वो प्राइस आपके competitors के प्राइस से कम है या ज़्यादा है, कितनी कम है कितनी ज़्यादा है, ये चीज़ें फिर आप देखेंगे और फिर उसके बाद फाइनलाइज करेंगे क्या मैंने ये प्राइस रखनी है या नहीं रखनी है। थोड़ा ना लंबा चौड़ा प्रोसीजर है, इस वजह से मैं इसको आज नहीं कराऊंगा क्योंकि ये चीज़ ना फिर मिक्सअप हो जाएगी। आज आज हमारा काम ये था कि प्रोडक्ट को दोनों मार्केट्स के लिए, क्योंकि हमने दोनों को इकट्ठा कवर करना है, सऊदी और यूएई के लिए सेल कैसे देखनी है, यूएई मार्केट की क्या स्ट्रेटजीज हैं, यूएई मार्केट की वर्किंग कैसी है, एल्गोरिथम क्या है, सऊदीया मार्केट के बाद हम वर्किंग देखेंगे, एल्गोरिथम देखेंगे, उसकी आ, उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे वहाँ पे वर्किंग हो कैसे रही है, क्योंकि सऊदी मार्केट इससे भी गई गुजरी है, ठीक है, वहाँ पे तो आवा का तवा ही कह लेना बिगड़ा हुआ है, ठीक है, तो उसको भी हम देखेंगे, ठीक है।
तो ब्लैक जो है।
तो ये चीज़ आज का हमारा, आज की हमारी वर्किंग का ये ये चीज़ थी। अच्छा हसन, आप ना ये अजीम साहब को ना थोड़ा सा म्यूट कर दें क्योंकि इनकी ना ये माइक से आवाज़ बहुत आ रही है। अच्छा ठीक है, तो तो ये ये आज आज की हमारी ना मकसद है इस लेक्चर का, ठीक है।
हाँ। सर एक क्वेश्चन कर
तो अभी हमें पता लग गया कि हमने यहाँ पे सेल कैसे कैलकुलेट करनी है, इसकी वर्किंग कैसे होगी और नीश कैसे डिसाइड करनी है। हमारा मकसद सिर्फ नीश डिसाइड करना नहीं है, हमारा मकसद है कि हम उस नीश को स्टडी भी करें कि वहाँ पे चल क्या रहा है। जिस तरह आज हमने इस नीश को स्टडी किया, सामने बिल्कुल आपके सामने, मैं अभी आप लोगों के सामने ही देख रहा था और अचानक से ये प्रोडक्ट मेरे सामने आ गई, ठीक है। प्रोडक्ट को देखा और पता लग गया कि ये प्रोडक्ट चलने वाली है। अब इस प्रोडक्ट के ऊपर थर्टी फाइव रिव्यूज हैं और अगर इसकी monthly sale ten to fifteen units के करीब होगी, डेली सेल सॉरी, तो इसका मतलब है कि ये प्रोडक्ट बहुत अच्छी चलने वाली है। और नीचे नी, नीचे के जो competitors हैं जो कि मेरी प्रोडक्ट से रिलेटेड हैं, मेरी वाली प्रोडक्ट से रिलेटेड है, उनकी भी अगर सेल होगी, मतलब अगर ये दस पीसीज वाला है, इसकी इसकी छः रिव्यूज हैं, मैं छः रिव्यूज लेट्स सपोज इसके यूएई के ही हैं, क्योंकि इतने थोड़े रिव्यू यूएई में आ सकते हैं, छह रिव्यूज इसके यूएई के हैं, ठीक है, तो छह रिव्यूज हैं और ये भी नया नया है, लेट्स सपोज इसको आए हुए अभी दो तीन मंथ हुए हैं और इसकी डेली बेसिस की सेल जा रही है तकरीबन भी सात यूनिट की, आठ यूनिट की, इसके करीब जा रही है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि ये बंदा मेरे लिए बेस्ट कॉम्पिटिटर है, मतलब मेरी नीश के लिए ना। असल कॉम्पिटिटर तो मेरा अमेज़न चॉइस वाला है, लेकिन मुझे वेरीफाई हो गया कि जिस नीश में मैं जा रहा हूँ वहाँ के जो बाकी competitors हैं वो भी अच्छी सेल अर्न कर रहे हैं, क्योंकि अगर वो नहीं सेल अर्न कर रहे,
ये साल हो गया इसे आए हुए, साल हो गया।
ठीक है, साल हो गया, इसको सिक्स को मल्टीप्लाई करें फिर टू हंड्रेड के साथ लेट्स सपोज, और डिवाइड करते हैं ट्वेल्व के साथ, फिर कितने बनते हैं,
सर इसकी इसकी सेल तो अच्छी ना ना हुई फिर।
सौ आएगा सर।
कितने जा रहे हैं, कितने बनते कितने हैं
सौ यूनिट बनते हैं मंथ के।
मंथ के सौ बनते हैं, थर्टी पे डिवाइड करें कितने बनते हैं,
Three point something, three point.
एक दो।
मतलब थ्री पॉइंट, मैं कहता हूँ बेस्ट है, मैं कहता हूँ बेस्ट है, तीन से चार यूनिट बन रहे हैं डेली बेसिस के, मैं कहता हूँ बेस्ट है, क्योंकि मेरा तो ये कॉम्पिटिटर नहीं है ना, मेरा असल में कॉम्पिटिटर कौन है जो कि पैक ऑफ ट्वेंटी बेच रहा है ये। तो अगर इसके दस पर दस यूनिट है और उसको भी आए हुआ साल ही हो गया है तकरीबन, तो इसके तकरीबन कितने बनते होंगे, छः, इसके तकरीबन तो आठ या दस तो बनते होंगे इसके डेली बेसिस के। तो मेरे, मेरी तो ज़रूरत पूरी होगी, मुझे तो बैठे बैठे प्रोडक्ट मिल गई मेरी यूएई के लिए। लिमिट क्या है ना, असल कॉम्पिटिटर तो मेरा ये है, मैंने आपको पहले बताया था कि मेरा असल कॉम्पिटिटर ये वाला है, लेकिन अपनी सेफ्टी के लिए मैंने और लोगों को भी तो वेरीफाई करना है ना, मैंने सिर्फ इसके ऊपर तो नहीं रहना, मैंने बाकी लोगों को भी देखना है कि बाकी लोगों को भी कोई कतरा कतरा सेल आ रही है या नहीं आ रही। तो मैंने देखा कि भाई एक बंदा नीचे बैठा हुआ है, कोई सिक्स या सेवन पोजीशन में बैठा हुआ है छह रिव्यूज के साथ सिर्फ। तो ये बंदा सिर्फ छह रिव्यूज के साथ डेली बेसिस पे तीन से चार ऑर्गेनिक ऑर्डर लेके आ रहा है, जो कि मेरे लिए बहुत बेहतरीन है। छोटी मार्केट है ना, छोटी मार्केट में मैंने आपको बताया कि छह से सात यूनिट कॉम्पिटिटर का आगे नीचे सेकंड कॉम्पिटिटर कह लें आप, ठीक है, सेकंड प्रायोरिटी वाला कॉम्पिटिटर कह लें आप, ये मेरा है। तो अगर इसको चार से पाँच यूनिट की सेल आ रही है डेली बेसिस पे तो मेरे लिए ठीक है, मैंने इसको थोड़ी कम्पीट करना है, कम्पीट तो मैंने इसी को करना है। मेरे जहन में क्या पोजीशन है, मेरे जहन पे पोजीशन ये वाली है पैक ऑफ ट्वेंटी की, ठीक है। तो ये ये चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाह रहा था, कॉम्पिटिटर ये है, वो नहीं है मेरा। वो सिर्फ वेरीफाई करने के लिए है कि क्या मेरी नीश में सेल है या नहीं है। अब मुझे वेरीफाई हो गया कि मेरी नीश में सेल है, ठीक है। अब मुझे टेंशन नहीं होगी कि अगर मैं सेकंड पोजीशन पे ना आया, थर्ड पे आ गया या फोर्थ पे आ गया तो मुझे सेल मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो मैं वेरीफाई हो गया कि अगर मैं इस तरह की पैक ऑफ ट्वेंटी की अच्छी प्रोडक्ट लेके आऊँगा तो मुझे भी डेली बेसिस पे अच्छी सेल मिल जाएगी। तो मेरी सर्च, मेरी तलाश मुकम्मल हुई। अब मैंने उससे अगला स्टेप लेना है, अब उसे अगला स्टेप लेना है मैंने, क्योंकि इन मार्केट में सबसे बड़ा, सबसे बड़ा आप कह लें कि जो ज़रूरत होती है वो सेल की होती है। सबसे बड़ा हमारा टारगेट सेल होता है, तो सेल वाला टारगेट पूरा हो गया। अब आते हैं सेकंड प्रायोरिटीज की तरफ। वो क्या है? वो है अब प्रॉफिट जनरेशन वगैरह, प्रोडक्ट कैलकुलेशन वगैरह, प्रोडक्ट वैल्यूएशन वगैरह। ये सेल वाली प्रोडक्ट मिल गई। अब देखोगे किसको सेल मिल रही है, इस तरह की प्रोडक्ट को पैक ऑफ ट्वेंटी के पीसेस में ज़्यादा सेल मिल रही है। तो मैंने अब क्या करना है, मैंने सबसे पहले तो अपने लिए सप्लाई ढूंढना है पैक ऑफ ट्वेंटी वाला, ठीक है। और बिल्कुल ऐसा नहीं, बिल्कुल ऐसी प्रोडक्ट नहीं, लेकिन इससे मिलती जुलती प्रोडक्ट को तो मैं ज़रूर चूज कर लूंगा। चाइना में चलते हैं अली बाबा के ऊपर।
सर यहाँ एक क्वेश्चन कर लूँ?
जी करें।
अच्छा सर, सर सर पूछना ये था कि इधर देखे कि मी टू काफ़ी लोगों ने किया हुआ है,
हम्म,
तो हम इन, इनको इग्नोर करेंगे फिर?
बिल्कुल, जिन जिनके ऊपर मीटू हुआ हुआ है ना उनको हमने इग्नोर करना है। कोशिश ये करनी है कि अगर हमारी नीच है ना, कोशिश ये करनी है कि अगर हमारी नीश है उसमें हमें टॉप पेज के ऊपर दस लोग नजर आते हैं तो दस में से पांच लोग कम से कम ऐसे जरूर हों जिनके ऊपर मीटू ना हुआ हो, क्योंकि उन पांचों को हम अपने, उन पांचों का यूज करते हुए हम अपने लिए फर्स्ट प्रायोरिटी कॉम्पिटिटर सेलेक्ट करेंगे और बाकी के सेकेंडरी कॉम्पिटिटर हम लेंगे।
अच्छा सर एक बात तो
अगर सबके ऊपर ही मीटू हुआ हुआ है फिर मुश्किल हो जाएगा हमारे लिए उस नीश को जानना, उस नीश के ऊपर कैलकुलेशन करना।
ओ, जी सर।
लेकिन सर यूएई मार्केट में तो होता ही मीटू और ये होलसेल वाला काम है।
बिल्कुल होता है, तो यही तो टारगेट है हमारा, यही यही तो आप कह लें कि आप लोगों का इम्तिहान है कि आपने किसी ऐसी प्रोडक्ट को लेके आना है जिस तरह अभी ये आप लोगों के सामने ये प्रोडक्ट निकाली है, तो अगर आप लोगों के सामने बैठे बैठे ये प्रोडक्ट निकल सकती है तो आप लोग भी निकाल सकते हैं टाइम लगा के।
यानी सर यहाँ पे
तो यही तो हमारे लिए हमारे लिए यहाँ पे कह लें कि चैलेंज है कि हमने यहाँ पे पीएल के लिए प्रोडक्ट निकालनी है। होलसेल का भी हम बाद में।
सर पीएल कामयाब नहीं है इतनी यहाँ पे।
हाँ जी?
पीएल इतनी सक्सेसफुल नहीं है यहाँ पे इसका मतलब।
नहीं नहीं, मैं आपको बात हूँ, मैं आपको बात बताता हूँ, ये भी एक बहुत ना कह लें कि आप कह लें कि ये सोच है लोगों की, ठीक है, ये ऐसा फैलाया हुआ है। हालांकि यूएई में मेरे ख्याल से पीएल बेहतरीन चीज़ है यूएई में। अगर क्या तो अगर अगर आपके पास थोड़ी बहुत इन्वेस्टमेंट है, अगर आपके पास थोड़ी बहुत इन्वेस्टमेंट है ना, मतलब आपके पास पाँच हज़ार डॉलर के करीब है, तो मेरे लिहाज से आपके लिए पीएल के लिए यूएई मार्केट में जाना बेस्ट है, कम इन्वेस्टमेंट के साथ। ब्रांड रजिस्टर नहीं है कोई वजह नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जितने भी लोग बैठे हैं उनका कोई ब्रांड रजिस्टर नहीं है। अगर आप अपने आप अपने आप को बचा सकते हैं ना, तो आप पीएल करें यूएई मार्केट में। अगर आप अपने आप को बचा सकते हैं, बचाने का मतलब ये है कि आप ना ब्रांड रजिस्टर करवाएं, सिर्फ ट्रेडमार्क रजिस्टर करवा लें, सिर्फ अपनी प्रोडक्ट के ऊपर ट्रेडमार्क रजिस्टर करवा लें और उस ट्रेडमार्क के साथ आप यूएई में लॉन्च करें। आपकी लिस्टिंग को ऊपर किसी को मीटू ना करने दें, ठीक है, लिस्टिंग को सेफ रखें। मैं कहता हूँ कि यूएई मार्केट आपके लिए कम आ, क्या नाम है इन्वेस्टमेंट के साथ ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट करने वाली मार्केट है, क्योंकि अगर यहाँ पे होलसेल करके लोग आठ आठ या छः छः ऑर्डर दिन के निकाल लेते हैं, तो आप बगैर मीटू किए अपनी पर्सनल लिस्टिंग के साथ यहाँ पे बीस पच्चीस यूनिट डेली बेसिस पे निकाल सकते हैं इजीली, क्योंकि रैंकिंग में यहाँ पे कोई इशू नहीं है।
सर ट्रेडमार्क के साथ मीटू नहीं ना हो सकता।
हाँ हाँ, ट्रेडमार्क के साथ आप आप ना ट्रेड, अगर आपका ट्रेडमार्क रजिस्टर्ड हो ना, कम से कम आप आपका कोई भी ब्रांड है, चाहे वो ब्रांड रजिस्टर्ड नहीं है, लेकिन आपने अपने किसी फ्रेज के ऊपर एक ब्रांड नेम ही कह लें आप, उसके ऊपर ट्रेडमार्क रजिस्टर कराया हुआ है ना, तो आप सेव कर सकते हैं अपने आप को ना ये मीटू वगैरह से।
सर वैसे ब्रांड रजिस्टर कराने के कितने चार्जेस हैं यहाँ पे यूएई में?
यहाँ पे बहुत चार्जेस हैं, यहाँ पे कोई तीस पैंतीस हजार दिरहम के करीब लग जाते हैं।
यूएई और सऊदीया दोनों में।
अच्छा जी, तो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे क्लोज
Sir trademark sir trademark के कितने चार्जेस हैं?
क्लोज ट्रेडमार्क के चार्जेस हम देख लेंगे। ट्रेडमार्क के चार्जेस एग्जैक्ट नहीं मुझे पता है, मैं ये सर्च करके आपको बताऊंगा, ठीक है। ट्रेडमार्क यहाँ पे इतना महंगा नहीं होता, मिल जाता है ये ट्रेडमार्क थोड़ा सस्ता ही मिल जाता है। जिस तरह पाकिस्तान में ट्रेडमार्क हज़ार रुपये में रजिस्टर्ड हो जाता है ना, तो उस तरह वहीं पे तकरीबन कोई हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार दिरहम में ट्रेडमार्क मिल जाता होता है।
अच्छा जी, अब क्योंकि मुझे मेरी प्रोडक्ट की अंडरस्टैंडिंग है, मुझे मेरी प्रोडक्ट की अंडरस्टैंडिंग है, मेरे सामने एक सिनेरियो है, मेरे सामने एक आइडिया है मेरी प्रोडक्ट का, बिल्कुल ऐसी नहीं, बिल्कुल ठीक है। तो अब मेरे पास जो आइडिया मिला है ना, मेरे इस आइडिया ने मुझे बताया है, इस आइडिया ने मेरे कान में मुझे एक चीज़ बताई है कि भाईजान कोई ज़रूरत नहीं है वुड के हैंगर्स बेचने की, कोई ज़रूरत नहीं है वुड के हैंगर्स बेचने की, कोई ज़रूरत नहीं है बहुत मोटे मोटे लेंथ वाले विड्थ वाले हैंगर्स बेचने की। सिंपल सी चीज़ है भाई, आप देखें आपका competitors अगर ये और ये मीडियम सी चीज़ बेच के कोई ज़्यादा कोई इसके अंदर कोई चीज़ें हैं नहीं, मटेरियल कोई इतना ख़ास नहीं है, लेकिन फिर भी ये टॉप पे अमेज़न चॉइस के साथ बैठा हुआ है। तो मेरे पास भी, मुझे भी कोई ज़रूरत नहीं है मैं इतने हाई हैवी मटेरियल के लूँ महंगी महंगी प्राइसेस के अंदर, ठीक है। सिंपल रहे, सिंपल रहे, सिंपल, ठीक है। जिस तरह ये सिंपल है, ठीक है, पॉइंट वन जीरो में मिल रहे हैं, पॉइंट वन सिक्स में मिल रहे हैं पर पीस, ठीक है। तो अगर मैंने ट्वेंटी पीस लेने हैं तो कितने में बन जाएंगे मुझे? टू डॉलर्स में, दो डॉलर में मिल जाएंगे ज़्यादा से ज़्यादा, दो में मिल जाएंगे, या बहुत ही अगर हैवी हो जाए काम। ये ऐसा होता है ना, क्योंकि मैंने आप लोगों जब हम लोग, आप लोगों को शायद याद हो, शायद याद हो आप लोगों को, जब हम लोग सोर्सिंग को स्टडी कर रहे थे, अली बाबा के ऊपर आए थे, तो मैंने आप लोगों को एक चीज़ बताई थी कि होता क्या है नॉर्मल कंडीशन में, क्या होता है कि यहाँ पे थर्ड पार्टी सेलर्स बैठे होते हैं। थर्ड पार्टी सेलर्स ना भी बैठे हों तो ये चाइना, चाइना है, ठीक है, चाइनीज़ की वर्किंग हो रही है यहाँ पे ज़्यादातर, तो चाइनीज़ ना डबल गेम बहुत खेलते हैं, चाहे वो थर्ड पार्टी सेलर ना भी हो। ये क्या करते हैं, इनकी अपनी मैन्युफैक्चरिंग भी हो ना, ऑथेंटिक सेलर हो, सब कुछ हो इनके पास, लेकिन फिर भी ये क्या करते हैं अपनी लिस्टिंग में तो इन्होंने ना यही one point zero, one point zero point zero five mention किया होगा पर पीस के ऊपर। लेकिन जब आप इनके साथ एम ओ क्यू साइन करने जाएंगे, इनके, इनके सैंपल प्लेस करेंगे और सैंपल ऑर्डर प्लेस करेंगे, सब कुछ करेंगे, तो ये फिर बीच में क्या करते हैं, जब एक्चुअल प्राइस हमें ज़्यादा टारगेट कर देते हैं। एक्चुअल प्राइस में क्या पता ये कह रहे हो कि ज़ीरो पॉइंट एट है, ज़ीरो पॉइंट नाइन पे आ जाए, ये चीज़ें होती हैं। तो इस चीज़ के ऊपर ज़रा ना हम लोगों ने बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होकर चलना होता है। तो लेकिन फिर भी रीजनेबल प्राइस है इस बंदे की। तो एक तो मेरे पास सप्लायर नज़र आ रहा है मुझे, मैं इसको सेव कर लूँगा, बात अभी नहीं करूँगा लेकिन मैं भी सेव कर लूँगा। कोई ज़रूरत नहीं है बहुत ज़्यादा लग्जरी जाने की, कोई ज़रूरत नहीं है, आ, कोई डिमांड नहीं है इसकी। वहाँ पे जितने भी सेलर्स हैं सारे सिंपल चीज़ें बेच रहे हैं और सिंपल में ही उनको अच्छी खासी अर्निंग हो रही है, ठीक है। तो ये चीज़ हम लोगों ने जहन में रखनी है। इस तरह ही बिल्कुल यही चीज़ जहन में रखते हुए मैं अपना एक सप्लायर लाऊंगा। ऐसे सप्लायर नहीं कि देखें अब ये भी one point zero point one five में बेच रहा है, लेकिन इसने मैक्सिमम लिमिट ज़ीरो पॉइंट फोर फाइव की रखी हुई है। तो मैंने हमेशा ये मैक्सिमम को जहन में रखना है। इसको मैंने क्यों कंफर्म किया था, क्योंकि इसकी जो मैक्सिमम लिमिट है ना वो मेरी रेंज के अंदर अंदर है, ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स के अंदर अंदर है। इसने मिनिमम और मैक्सिमम में ज़्यादा डिफरेंस नहीं रखा हुआ जिस तरह इन लोगों ने रखा हुआ है। ये जो नीचे हैं, हम्म, कहाँ गए ये, जिस तरह ये है, ठीक है, तो मिनिमम और मैक्सिमम में ज़्यादा लिमिट में ना जाए, ठीक है। उसी तरह यहाँ पे और भी बहुत सारे सेलर्स हैं, ये भी एक अच्छा सेलर है, ठीक है, इसकी प्राइस बहुत अच्छी है, मेरी रेंज में है, 2.9, 1.6 से 3.9 नहीं ज़्यादा ले रहा है, टेन, चाहे टेन सेंट्स ज़्यादा ले रहा है लेकिन ज़्यादा ले रहा है, ठीक है। तो इस तरह मैं अपने लिए 4 से 5 6 सप्लायर फिक्स करके अपने पास साइड पे सेव करके रख लूँगा। इनसे फिर मैं कांटेक्ट करूँगा, इनसे प्राइस कंफर्म रहूँगा, जिसकी प्राइस 1.0 से लेकर आ, क्या नाम है 1.5 पर पीस के ऊपर जाएगी, मैं उसको फिक्स कर दूंगा। जिसका रिस्पॉन्स अच्छा होगा उसको फिक्स कर लूँगा। उसको मैं कहूँगा कि 20-20 पीसीस के पैकेट बना दे मेरे, ये कस्टमाइज़ करवा सकता हूँ ना मैं, क्योंकि कस्टमाइजेशन की ऑप्शन मेरे पास अवेलेबल है, ठीक है। तो मैं इनसे कहूँगा कि मेरे एक पैक में एक यूनिट में 20-20 पीस डाल दे और उसके इतने यूनिट मेरे पास भिजवा दे। उसके बाद मैं उस प्राइवेट कंपनी के पास जाऊँगा। प्रोसीजर थोड़ा सा बता रहा हूँ आप लोगों को। इसके बाद क्या होगा, मैं अपनी प्राइवेट शिपिंग कंपनी के पास जाऊंगा, वो मेरे से बड़े पैसे लेंगे। उस चीज़ के ऊपर मैं जितना हो सके निगोशिएट करूंगा, वो हम प्रोसीजर देख लेंगे। वो मेरी इन्वेंट्री भिजवाएंगे यूएई में, वहाँ से मैं सेलिंग स्टार्ट करूंगा। एक तो ये प्रोसीजर, सेकंड प्रोसीजर ये बेस्ट प्रोसीजर सेकंड वाला है कि लोकल मार्केट से ही इन्वेंट्री उठाओ और उधर ही सेल करो, बेस्ट चीज़ ये है, ठीक है जी। तो एक दो चीज़ें होगी हमारी यहाँ पे, एक होगी हमारी नीश को नीश स्पेसिफिक होना, प्रोडक्ट हंट करना, प्रोडक्ट की डिमांड देखना, प्रोडक्ट के मेन मेन कॉम्पिटिटर को देखना और सेकेंडरी कॉम्पिटिटर्स को देखना। ये चीज़ मैंने आप लोगों को बता दी। सेकंड चीज़ ये कि शिपिंग का थोड़ा सा यहाँ पे इशू होता है, तो आप इंटरनेशनल शिपिंग भी करवा सकोगे। मैं आपको बता रहा हूँ, मैं, मैं आप लोगों को सोल्यूशन बताऊंगा इंटरनेशनल शिपिंग का, क्योंकि मोस्टली क्लाइंट कहते हैं कि नहीं भाई इंटरनेशनल शिपिंग ही होगी, मेरे पास टाइम नहीं होता है, मैं यहाँ से इन्वेंट्री नहीं मंगवा सकता, तो आप खुद ही ना यूएई में जा सकते हैं। तो उसका सोल्यूशन क्या होता है, इंटरनेशनल शिपिंग। और घबराना नहीं कि अगर आपको आप लोगों के जहन में पहले ये चीज़ थी कि इंटरनेशनल शिपिंग पॉसिबल नहीं है, मैं पॉसिबल करके दिखाऊंगा आप लोगों को, बल्कि करवाई भी हुई है। लास्ट टाइम मैंने अपने एक फ्रेंड की इंटरनेशनल शिपिंग करवाई है यूएई के लिए चाइना से, एक एक ऐसे अकाउंट के ऊपर जो अभी एक हफ्ते पहले क्रिएट हुआ था। तो टेंशन ना लें इस चीज़ की। अच्छा जी, ठीक है जी। तो दूसरी चीज़ क्या है हमारी शिपिंग। अब शिपिंग एक तो हमने शिपिंग का देखा है कि हम इंटरनेशनल शिपिंग भी करवा सकते हैं और लोकल शिपिंग भी करवा सकते हैं। लोकल शिपिंग का आप लोग अपने क्लाइंट को ही कहेंगे, ठीक है, क्योंकि वो यूएई में ही होगा तो वो खुद ही फिर उधर उधर की शिपिंग हैंडल करेगा। अगर लोकल शिपिंग की बात आएगी या लोकल मैन्युफैक्चरर से इन्वेंट्री लेने की बात आएगी तो फिर हम लोग उस चीज़ में ज़्यादा कोई हेल्प नहीं कर सकेंगे, ठीक है। वही फिर आपका क्लाइंट ही करेगा, वो खुद वहाँ से इन्वेंट्री उठाएगा, एक लोकल मैन्युफैक्चरर ढूंढेगा, उसको ऑर्डर प्लेस करेगा, उधर से इन्वेंट्री मंगाएगा और आगे देगा। जिस तरह मोस्टली होता ये है कि वहाँ पे ना जो स्टोर्स होते हैं ना यूएई वगैरह में जो स्टोर्स होते हैं आ, उनकी ना पीछे मैंने उनके पास मैन्युफैक्चरर्स होते हैं। तो आप आपकी जो भी प्रोडक्ट है लेट्स सपोज हैंगर्स है आपकी प्रोडक्ट आप अपने क्लाइंट को कहें किसी बड़े स्टोर में जाए वहाँ वहाँ उनसे कहें कि मुझे इस प्रोडक्ट के मैन्युफैक्चरर चाहिए। वो उसको मैन्युफैक्चरर के नंबर दे देंगे वो मैन्युफैक्चरर से कॉन्टैक्ट करेगा उसके ऑर्डर प्लेस करेगा और उधर से अपनी इन्वेंट्री मंगवा लिया करेगा ठीक है? तो उस सोल्यूशन में आपके जो क्लाइंट है उसको थोड़ी सी वर्किंग वर्किंग करनी पड़ेगी ठीक है? एक तो ये चीज़ होगी। थर्ड चीज़ इसके बाद हमने क्या करनी है जो भी की नहीं है वो चीज़ ये है कि प्रॉफिट कैलकुलेशन ठीक है? प्रॉफिट कैलकुलेशन आज नहीं, हम इंशाअल्लाह ताला कल करेंगे, ठीक है? क्योंकि अभी हमने यूएई मार्केट में भी जाना है, उसको भी थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग करनी है। तो प्रॉफिट मार्क जो कैलकुलेशन है उसको हम इंशाल्लाह आगे करेंगे। प्रॉफिट कैलकुलेशन के बाद हमने क्या काम करना है, उसके बाद सिंपल एक चीज़ रह जाएगी, वो रैंकिंग वगैरह रह जाएगी, ठीक है? वो फिर रैंकिंग को हम इंशाअल्लाह ताला जब हम पीपीसी कैंपेन का कर लेंगे उसके बाद यहाँ की रैंकिंग को भी डिस्कस करेंगे, ठीक हो गया। अच्छा, अब किसी का भी क्वेश्चन हो इससे रिलेटेड तो वो पूछे, फिर हम नमाज वगैरह पढ़ें, फिर इसके बाद कंटिन्यू करते हैं।
ब्रांड रजिस्ट्री के बारे में क्वेश्चन था कि मुश्किल है, कितनी की मुश्किल है, कैसे होगी, क्योंकि बाकी की हमने मार्केट्स की देखी थी, तो इस, इसका आपने बोला कि काफ़ी मुश्किल है।
हाँ, इसका बहुत मुश्किल क्यों है, क्योंकि इसमें एक तो आ, पैसे बहुत लगते हैं। तीस हज़ार दिरहम के करीब आपके, तीस पैंतीस हज़ार दिरहम के करीब आपके ना स्पेंड हो जाते हैं ब्रांड रजिस्ट्री में। ट्रेडमार्क अलग चीज़ है, ब्रांड रजिस्ट्री अलग। तो सिर्फ ब्रांड रजिस्ट्री में आपके इतने लग जाते हैं। तो एक तो इन्वेस्टमेंट नहीं होती है, क्योंकि कोई भी बंदा जिसके पास तीस हज़ार दिरहम होते हैं अगर, तो वो किसी अच्छी मार्केट में ना चला जाता, ठीक है, वहाँ जाके लॉन्च कर लेता। तो एक तो ये चीज़ है। सेकंड चीज़ ये है कि टाइम बहुत मांगते हैं वो लोग, तकरीबन कोई बारह से पंद्रह महीने का टाइम मांगते हैं। तो इस टाइम फ्रेज में हमारी छः से सात लॉन्चेज हो जाती हैं। तो इस वजह से ना यहाँ पे ब्रांड रजिस्ट्री एक तो आसान भी नहीं है पैसों के लिहाज से भी, और टाइम भी बहुत ज़्यादा लगता है, और चक्कर बहुत लगाने पड़ते हैं, मुख्तलिफ टाइप के डॉक्यूमेंट्स मांगते हैं वो लोग, वो डॉक्यूमेंट्स फुलफिल करने पड़ते हैं। मोस्टली लोगों के पास वहाँ का जो परमानेंट वीज़ा नहीं होता है तो वो परमानेंट वीज़ा की वजह से रह जाते हैं, लोकल एड्रेस नहीं होता है तो वो उस वजह से रह जाते हैं, क्या नाम है, जॉब एप्लीकेशन नंबर वगैरह, इस तरह की सारी चीज़ें ना वो बहुत ज़्यादा मांगते हैं। तो एक भी डॉक्यूमेंट ना हो तो वो अप्रूवल नहीं देते हैं, स्ट्रिक्ट बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ब्रांड रजिस्ट्री सीधा गवर्नमेंट के साथ होनी है उधर, ठीक है, किसी प्राइवेट वेबसाइट के थ्रू नहीं होनी है। गवर्नमेंट के जितने भी वहाँ पे डिपार्टमेंट है उन्होंने करनी है। जिस तरह यूके में जितने भी गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट हैं वही ब्रांड रजिस्ट्री को हैंडल करते हैं, वही ट्रेडमार्क रजिस्ट्री को हैंडल करते हैं, वही वैट को हैंडल करते हैं। उसी तरह यहाँ पे भी तकरीबन वही हिसाब है, लेकिन यू यूके में क्या है वो ईजी है।
वहाँ पे अगर आपके पास क्या नाम है ना परमानेंट एड्रेस ना हो, आप अपने क्या नाम है जो टूरिस्ट वीज़ा के तौर पर या मोस्टली लोग अपने पाकिस्तानी वो वीज़ा के ऊपर भी करवा रहे हैं, वो भी चल जाता है। पाकिस्तानी पासपोर्ट के ऊपर भी करवा रहे हैं, वो भी चल जाता है, ठीक है। अपने रहते पाकिस्तान में लेकिन अपना वहाँ पे बिजनेस का बिजनेस डॉक्यूमेंट बनवा के यूके के उधर से अपनी ब्रांड रजिस्ट्री वगैरह करवा रहे हैं, वो भी चल रहा है। लेकिन यहाँ पे ये चीज़ें नहीं चलती हैं। यहाँ पे सब चीज़ें ऑथेंटिक होनी चाहिए, यूएई की ही होनी चाहिए, रेजिडेंस यूएई की होनी चाहिए, सारी चीज़ें यूएई की होनी चाहिए। तो ये मुश्किल बहुत चीज़ें हो जाती हैं, ठीक है, क्योंकि हम सब लोग पाकिस्तानी का काम कर रहे होते हैं ना।
और ट्रेड मार्क जो है वो हो कि वो कितने का होगा और उससे मतलब हो कि वो बंदा मीटू से कैसे बच सकता है फिर, या ये होलसेल में पड़ेंगे?
ट्रेड मार्क ट्रेडमार्क इंशाल्लाह ना, ट्रेडमार्क का मैं फिक्स प्राइस का नहीं मैं पता, लेकिन जो रैंडम प्राइस है ना मेरे जहन में वो यही है कि तकरीबन कोई हज़ार दो हज़ार दिरहम के करीब लगते हैं, उसमें ट्रेडमार्क आपका इजीली रजिस्टर्ड हो जाता होता है। और उसे बच इस तरह जाते हैं क्योंकि आपने ट्रेडमार्क रजिस्टर किया होता है, कोई आपके खिलाफ केस करता है, आप अमेज़न कहते हो कि ये देखिए जी मेरा ट्रेडमार्क रजिस्टर्ड है, ठीक है, इस नीच के ऊपर मेरा ट्रेडमार्क रजिस्टर्ड है, तो इस बंदे ने मेरी इस नीच वाली लिस्टिंग के ऊपर मीटू किया है, तो इसको हटाएं यहाँ से, ठीक है। एक तो ये चीज़, सेकंड चीज़ ये है कि जब अगर कोई आपके ऊपर मीटू करता है ना, आप सिंपल उसे मैसेज करो कि ये, ये देखो ये मेरा ट्रेडमार्क है, मैंने अगर तुम्हारे खिलाफ केस किया ना तो अमेज़न ने ज़रूरी तुम्हारा अकाउंट ब्लॉक कर देना, तो तुम्हारी बेहतरी इसी में है कि तुम इस लिस्टिंग के ऊपर से हट जाओ। तो ये चीज़ देख के भी ना मोस्टली लोग हट जाते होते हैं, लेकिन जो हाईजैकर्स होते हैं वो फिर नहीं हटते हैं, तो उसका तरीका कोई और होता है उनको हटाने का, वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो ट्रेडमार्क अगर रजिस्टर्ड होना तो फिर आप अपनी लिस्टिंग को बचा लेते होते हैं इन चीज़ों से।
ये बाकी बाकी मार्केट जो है उनका भी यही सीन होता है कि अगर आपका ब्रांड रजिस्टर्ड नहीं है तो कोई भी मीटू कर सकता है, हम लोग केस नहीं कर सकते।
हाँ, लेकिन वहाँ पे एक्शन लिया जाता है ना, यहाँ पे एक्शन नहीं लिया जाता, वहाँ पे एक्शन ले लिया जाता है। जैसा मैंने आप लोगों को शायद बताया हो, आप लोगों को या तो फर्स्ट सेशन वालों को बताया था या आप लोगों को बताया था कि मेरे क्लाइंट थे, हालांकि पहले यही सिनेरियो था वहाँ पे भी, आज से तकरीबन दो ढाई साल पहले यही सिनेरियो था कि अगर वहाँ पे भी अगर किसी कोई नॉन रजिस्टर्ड ब्रांड के ऊपर मीटू कर लेते थे ना हम, तो कुछ नहीं कहता था अमेज़न, ठीक है, और वो ब्रांड बस इसी तरह फिर फेक जानी ज़रा परचेज करके हटवा टूट देता था, लेकिन अमेज़न कुछ नहीं कहता था। लेकिन अब ये हुआ है कि अमेज़न अब पकड़ लेता है, चाहे वो ब्रांड रजिस्टर्ड हो नॉन रजिस्टर्ड हो, आपने किसी के ऊपर इलीगल तौर पर किसी की इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के ऊपर आपने हाथ फेरा है, आप उसके ऊपर मीटू करके बैठ गए हो, आपका अकाउंट ब्लॉक होगा। तो वहाँ पे ये चीज़ें हो जाती हैं, यहाँ पे नहीं होता है इस तरह।
सर अगर दो तीन सेलर ने मी टू किया हुआ है तो क्या उनकी प्रोडक्ट की स्पेसिफिकेशन भी सेम होगी?
होनी हो, ऑब्वियसली बात है, होना तो यही चाहिए। अगर तीन लोगों ने इस प्रोडक्ट के ऊपर मीटू किया हुआ है, और जिस तरह नौ लोगों ने इस प्रोडक्ट के ऊपर मीटू किया हुआ है, तो बिल्कुल यही प्रोडक्ट भी उनको सेल होनी चाहिए।
जी सर। जी।
अगर वो इस प्रोडक्ट के अलावा कोई प्रोडक्ट सेल करते हैं ना, मतलब ये देखें ये ब्लैक हैंगर्स हैं, ठीक है, इसका इनका इसका बॉक्स इस तरह का है, वेलवेट हैंगर्स बॉक्स है इसका, तो बिल्कुल इसी तरह का बॉक्स, बिल्कुल इसी तरह के हैंगर्स होने चाहिए। अगर कोई भी चीज़ चेंज होगी तो बायर बायर उसको वापस करवा सकता है। और अगर बायर ने कहा है कि मैंने जो प्रोडक्ट ऑर्डर की थी वो नहीं है, तो वो सेलर फिर उसके खिलाफ कुछ नहीं कर सकता। तो होता ही है कि जिन्होंने मीटू किया होता है ना, और जिनकी प्रोडक्ट थोड़ी बहुत डिफरेंट होती है, उनको रिटर्न्स बहुत ज़्यादा आते हैं। मतलब अगर उनको दिन में दस ऑर्डर आते हैं ना, तो दस में से छः से सात उनके रिटर्न हो जाते हैं। ये नुकसान होता है फिर। लेकिन अगर प्रोडक्ट आपकी बिल्कुल सेम है, सब कुछ सेम है, सब कुछ ठीक है, फिर रिटर्न आपको कम ही आते हैं।
सही है सर।
सर ये इंटरनेशनल शिपिंग का क्या होगा फिर? मतलब ये बिल्कुल मना है फिर वहां पे?
हम आगे
आपने कहा था ना मैं इसका बताऊंगा, इसका भी तोड़ है।
इनका इसको हम आगे चल के देखेंगे।